राम राम खम्मागढ़ी Pratapgarh वासियों, मैं खुशबू खान। और आज देखिए क्योंकि मरुधरा का महासमर सज चुका है और ऐसे में आदिवासी अंचल में हम पहुंचे हैं Pratapgarh, जिसे काठल के नाम से भी जाना जाता है। अब ऐसे में जो है यहाँ पर आप देखिए कि लोगों का जो हुजूम दिखाई दे रहा है ये इसलिए इकट्ठा है क्योंकि यहाँ पर जनप्रतिनिधि आएंगे, बताएंगे 5 साल में क्या किया है और ऐसे में जब उनके दिमाग में क्या होगा, उनके जहन में क्या होगा जब वो वोट दे रहे होंगे, ये तमाम सवालों के जवाब हम लेने वाले हैं। लेकिन मेरे साथ जो मेरी सहयोगी हैं पहले उनसे हम आपको इंट्रोड्यूस करा देते हैं।
बिल्कुल, स्वागत है आपका zee rajasthan के इस मरुधरा के महासमर में। और आज बहस होगी बीच बाजार काठल की धरा पर। जी हाँ, Pratapgarh में सियासी संग्राम सज चुका है। ये भीड़ आप देख सकते हैं कि जो ये बयां कर रही है कि ये अपने नेताओं से रिपोर्ट कार्ड मांगेगी 5 साल का। और अब मैं अपनी सहयोगी खुशबू को कहना चाहूंगी कि खुशबू, जो आज के हमारे पैनलिस्ट हैं, हमारे गेस्ट हैं, उन्हें मंच पर बुलाएं।
बिल्कुल, मैं हिमाद्री उनको मंच पर बुलाऊंगी, लेकिन देखिए bahas beech bazaar का क्या मतलब होता है कि टीवी पर जब देखते हैं आप जो बहस होती है वहां पर सिर्फ जनप्रतिनिधि होते हैं, अपनी अपनी बात रखते हैं, लेकिन जनता क्या चाहती है, जनता के दिमाग में क्या है, 5 साल में आपने क्या किया क्या नहीं किया वो जनता जानती है। और वो जब वोट देंगे तब वो क्या सोचेंगे, आप क्या चाहते हैं, जब उनके बीच में आप जाएंगे तो वो क्या एक्सपेक्ट करते हैं, किस तरह के वादे होने चाहिए, महिलाओं के लिए क्या किया, युवाओं के लिए क्या किया, आप बच्चों के भविष्य के लिए क्या कर रहे हैं, बुजुर्गों के लिए क्या किया, कैसे नौकरी दे रहे हैं, नौकरी आगे देंगे, ये तमाम बातें जो हैं आज ये सवाल उठेंगे। और मेरे सहयोगी क्योंकि पब्लिक के बीच में हिमाद्री, वो उनसे पूछेगी। तो जो हमारे साथ जनप्रतिनिधि हमारे साथ मौजूद अभी रहेंगे, जो पैनलिस्ट होंगे, उनसे आप लोगों को रूबरू करा देती हूँ। देखिए हमारे साथ जुड़ेंगे मनोज सांखला जी, नगर संगठन महासचिव। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है, आप यहाँ पर आइए, बहुत बहुत स्वागत है आपका, तालियों से स्वागत किया जाए। अब मैं रमेश मायड़ा जी है, प्रदेश अध्यक्ष भारत आदिवासी पार्टी, मैं आपसे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। रमेश मायड़ा जी आपका बहुत बहुत स्वागत है, यहाँ पर आइए मंच जी। शांतिलाल मीणा जी है, जिला मंत्री भाजपा, आपका स्वागत करती हूँ। देखिए कि अब सवालों का सिलसिला जब शुरू होगा तो सवाल ऐसे होंगे कि आपको जनता के जवाब देने होंगे। तो सबसे पहले मैं जानना चाहती हूँ कि यहाँ पर जो है मूलभूत सुविधाओं की बात करें तो क्या अब तक हुआ है, किस वादों के साथ, कैसे वादों के साथ आप जनता के बीच में जाने वाले हैं?
हम जनता के बीच में जनता के जो स्थानीय समस्या है, उनको लेकर काम करेंगे और उनका जो जाजम पे जो विचार आएगा उस विचार को लेकर काम करेंगे। वहाँ जाजम पे जो बात कही जाएगी कि हमारी इस प्रकार की समस्या है, हमारे गांव में ये करना, हमारी पंचायत में ये करना, हमारी पंचायत समिति में ये करना, हमारी जिला परिषद में ये करना है, तो हम उस समस्या का चुनाव जीतने के बाद में उस समस्या का उसी जाजम पे निर्णय करेंगे जहां उनकी पंचायत की समस्या है, जहां उनके गांव की समस्या है, उस समस्या का उसी गांव में जाके समाधान करेंगे।
ये तो खैर अब जनता भी बताएगी वाकई में ऐसा हुआ है या तस्वीरें कुछ और थी। आपसे जानना चाहूंगी रमेश जी, 5 साल की बात करें, 5 साल में आपने क्या देखा यहाँ पर, किस तरह से जो विकास हुआ है और किस तरह काम होना चाहिए था?
सबसे पहले तो आपके चैनल को भारत आदिवासी पार्टी की तरफ से हार्दिक जोहार करते हैं। और 5 साल और पिछले 35 साल बीजेपी और कांग्रेस, पिछले 35 सालों में बीजेपी ने धूल उड़ाई और कांग्रेस ने खड्डे कर दिए। उसके साथ ही साथ कहीं न कहीं बीजेपी और कांग्रेस दोनों एक हैं। दलोट एक ऐसी पंचायत समिति है जहां पर हम लोग पूरी तरह से हमारी सीटें मजबूत थी, उसके बावजूद बीजेपी और कांग्रेस ने मिल करके प्रधान का बैठाया।
आपका कहना है कि बीजेपी कांग्रेस दोनों एक है। अब आप आएंगे, आपका ये दावा है कि आप ही लोग आने वाले हैं तो अच्छे से काम होगा। ये तो खैर जनता बताएगी जब जनता के पास मेरी सहयोगी जाएगी। तो सर आपसे जानना चाहूंगी, बताइए कि क्या हुआ 5 साल में, कैसे गए जनता के बीच में, कितना काम किया गया?
देखिए, 5 साल विकास के नाम रहे। कांग्रेस की सरकार विकास के मुद्दे पर वापस जनता के बीच जा रही है। कांग्रेस की सरकार ने जो नीतियां लाई है, जो कार्यक्रम लाए हैं और जो योजनाएं चलाई है, वो जन कल्याणकारी योजनाएं भारत के प्रधानमंत्री जी भी उनको नकार नहीं पा रहे हैं। उन्होंने भी दबे मन से ये स्वीकार किया है कि जो जन कल्याणकारी योजनाएं वो चालू रहेगी, बंद नहीं होगी। इसका मतलब ये योजनाएं जो चल रही है वो जन कल्याणकारी योजनाएं हैं।
आप तो कह रहे हैं कि जो 35 साल में नहीं हुआ वो 5 साल में आपने करके दिखा दिया, और आपका साहब कहना है कि दोनों मिले जुले हुए हैं। ठीक है, ये जनता जानती है ये किसको चूज करेगी, इनके मन में क्या होगा। हिमाद्री जानिए कि वाकई में जो है साठगांठ दिखाई देती है या जो 35 साल और 5 साल की बात की जा रही है उसमें कथनी और करनी में कहीं फर्क तो नहीं?
बिल्कुल, तो तीनों ही जनप्रतिनिधियों की बातें हमने सुनी, तीनों ने ही विकास की बात करी और अब Pratapgarh की जनता बताएगी कि आखिरकार कितना विकास हुआ है और विकास कहां तक पहुंचा है। Pratapgarh में अभी तक कितना विकास हुआ है और विकास कहां तक पहुंचा है? क्या ये तीनों जनप्रतिनिधि जो कह रहे हैं वो सच है?
मेरा नाम बालू भील। सबसे पहले आपको चैनल को जय जोहार। देश की आज़ादी के 77 साल बाद बीजेपी और कांग्रेस ने इस क्षेत्र में राज किया, लेकिन आज यहाँ पर आप देख रहे हो विकास के नाम की जो ये बात कर रहे हैं, दोनों पार्टियां जो हैं 77 साल से यहाँ इस क्षेत्र में राज कर रही हैं, लेकिन यहाँ पर मूलभूत जो सुविधाएं हैं वो भी नहीं मिल पाई हैं लोगों को। लोग भूखमरी से मर रहे हैं, पलायन और यहाँ पर बेरोजगारी बढ़ रही है। और शिक्षा की बात करते हैं तो ना हमारे क्षेत्र में कॉलेज तो खोल दिए, लेकिन कॉलेज जो यूजीसी की जो शर्तें हैं उन शर्तों को पूरा नहीं कर पा रहे हैं।
तो देखिए, विकास के तीन मुद्दे होते हैं, शिक्षा, स्वास्थ्य और एक आम आदमी का जीवन स्तर। अब देखना यह है कि इन तीन मुद्दों पर यहाँ की सरकारें, यहाँ के विधानसभा क्षेत्र के जो जनप्रतिनिधि हैं वो खरे उतरते हैं या नहीं। क्या कहेंगे, शिक्षा का स्तर Pratapgarh में क्या है?
शिक्षा के स्तर के बारे में बात करें तो कांग्रेस केवल ढकोसले कर रही है। ये जो कॉलेज की बातें करते हैं वहाँ पर ये बताएंगे कि कितने लेक्चरर और कितनी सुविधाएं वहाँ पर आपने अब तक दी है। मेरा सिर्फ और सिर्फ मेरे कांग्रेसी मित्र कह रहे थे कि बिजली के क्षेत्र में हमने बहुत बड़ा काम किया। आपने 2018 में वादा किया था किसानों को 10 घंटे बिजली देंगे। आज ये कृषि प्रधान Pratapgarh जिला है। आज खेतों में जाकर मेरे साथ देखिए, किसान बेचारा टकटकी लगाकर बिजली की लाइट के लिए रास्ता देख रहा है, कब लाइट आएगी। उसको लाइट समय पर उपलब्ध नहीं हो रही है। लाइट आती है, उसका पानी खेत में जाता है, फिर लाइट चली जाती है। इस हालत से किसान गुजर रहा है।
कांग्रेस से जवाब भी ले लेते हैं कि 5 साल में जो वादे किए थे उनका क्या हुआ। 5 साल में जो वादे किए थे, बीजेपी का यह आरोप है कि वो वादे धरातल पर नहीं उतरे, वो सिर्फ हवा में वादे रहे।
आप हमारे साथ चलिए, हम बता देते हैं आपको धरातल पे उतरे हैं कि नहीं उतरे हैं जो बीजेपी कांग्रेस पार्टी ने जो काम किया।
हमें बताने से बेहतर है आप जनता को बताएं।
और जनता भी जानती है इस चीज़ को, आप जनता जानती है रोडें कितनी सड़कें बन गई है, मेडिकल कॉलेज तो इनके सीपी जोशी जी ने तो मना बोल दिया था। और ये रेल की बातें करते हैं, बाईपास आप अभी तक नहीं बना है। 10 साल में ये बड़े बड़े बातें करते हैं कि बाईपास बन जाएगा यहाँ पे, अभी तक जनता त्रस्त है बाईपास के लिए।
इन्होंने वादे तो किए, पर आपने क्या किया? अपना रिपोर्ट कार्ड बताइए।
हमने तो मेडिकल कॉलेज खोला है यहाँ पे, जिसका शिलान्यास हो गया है, साथ साथ कॉलेज खुल गए हैं जिसमें कृषि महाविद्यालय, संस्कृत महाविद्यालय और रिको एरिया घोषित कर दिया है, जो 35 साल में भाजपा ने यहाँ पर कुछ भी नहीं किया था। हॉस्पिटल भी 2 दानदाताओं की मदद से बना हुआ था। और
मेडिकल कॉलेज का एक सवाल आया कि क्या मेडिकल कॉलेज वाकई में यहाँ शुरू हुआ है?
मेडिकल कॉलेज शुरू हो गया है, मेडिकल कॉलेज शिलान्यास कर दिया है और उसका काम भी शुरू हो चुका है।
और अगर बात की जाए मूलभूत सुविधाओं की, विकास की, तो सिर्फ जो गेंद है वो एक पाले से दूसरे पाले में डाली जा रही है। हमारे साथ और भी लोग मौजूद हैं, उनसे जानेंगे विकास के क्या कुछ यहाँ पर मुद्दे हैं, क्या कुछ मूलभूत जरूरतें Pratapgarh की हैं।
Pratapgarh की मेरे कांग्रेस मित्र अभी बोल रहे थे कि ग्रामीण इलाके में चले जाओ, बहुत कुछ विकास हुआ। विकास उन लोगों का हुआ जो एमएलए साहब के सुबह उठ के जाके हाजिरी भरवाते हैं, वो लोगों से पैसा वसूल करके और भ्रष्टाचार करते हैं। इसके अलावा गांव में मैं भी एक ग्राम पंचायत का जनप्रतिनिधि हूँ, वर्तमान में सरपंच हूँ। ओनली फॉर 82 लाख के हमारे लोगों ने काम किए, लोगों ने कुएं बांधे, लेकिन इनका पैसा नहीं देने की वजह से वीरपुर पंचायत से, पंचायत समिति सुहागपुरा से मैं कह रहा हूँ, गाँव में मेरे साथ कांग्रेसी मित्र चले, ओनली फॉर ये मार्केट में बैठते हैं और एमएलए साहब के वहाँ हाजिरी लगाते हैं और लोगों से पैसा लूटने के सिवाय कोई काम
कहाँ से सरपंच है आप? क्या लगता है आप जब अपने मुद्दे लेके विधायक साहब के पास पहुंचते हैं उसके बाद क्या रिएक्शन क्या रहता है?
कुछ नहीं। ये हमारे को सिर्फ एक पार्टीवादी की विचारधारा से देखते हैं और हमारे लोगों से बात करने से सिर्फ बदला की भावना देखते हैं। विकास के नाम से सिर्फ जीरो है।
देखिए, ये बात हुई विकास की। खुशबू, हम महिलाओं से भी बात करेंगे और जानेंगे कि महिलाओं की स्थिति Pratapgarh में कैसी है और विकास की जो बातें की जा रही है उनमें कितनी सच्चाई है।
महिलाओं तो देखो, Pratapgarh जिले क्या पूरा राजस्थान महिलाओं के नाम से बहुत वो है। महिलाओं की कहीं से कहीं तक कोई सुरक्षा नहीं है। दलित के ऊपर अत्याचार हो रहे, महिलाओं के नाम पे खुलकर अत्याचार हो रहे, जिंदा भट्टी में जलाया जा रहा है। महिला कहीं से कहीं तक कोई सुरक्षित नहीं है।
देखिए, हमारे साथ प्रधान भी यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे भी जानेंगे कि महिलाओं की स्थिति क्या है और खास तौर पर Pratapgarh में महिलाओं का जीवन स्तर किस तरह का है, क्या मूलभूत सुविधाएं सभी यहाँ पर मौजूद हैं?
देखिए, महिलाओं के लिए केंद्र सरकार द्वारा जो योजनाएं चलाई गई हैं और विशेष रूप से जो रिजर्वेशन बिल आया है, नारी वंदन अधिनियम, इसको लेकर महिलाओं में बहुत उत्साह है और राजनीति के अंदर महिलाएं जो हैं वो आगे खुलकर आना चाहती हैं। लेकिन स्थानीय स्तर पर यदि हम देखें तो महिला अत्याचार एक बहुत बड़ा मुद्दा हमारे Pratapgarh जिले में बनकर उभरा है। धरियावद में घटनाएं हुई, सुहागपुरा में घटनाएं हुई, तो ये वो क्षेत्र रहा है जहाँ पे आदिवासी महिलाएं निर्भीक होकर जंगलों में घूमा करती थी और अपना जीवन यापन किया करती थी।
बिल्कुल, तो देखिए यहाँ पर प्रधान महोदया से बात हुई, उन्होंने ये कहा कि जो महिलाएं हैं वो राष्ट्रीय स्तर पर जाएंगी, विकास होगा। क्या वाकई में महिलाओं का जो स्तर है Pratapgarh में कहाँ तक आते हैं उसे?
मैडम, आपके चैनल को जोहार। मैडम ने बात की है कांग्रेस और बीजेपी की अगर बात करें तो ये कह रहे हैं कि हमारे क्षेत्र में हमारी सरकारों ने महिला की सुरक्षा की बात कर दी। मणिपुर के अंदर बीजेपी की सरकार थी, केंद्र के अंदर बीजेपी की सरकार थी, उसके बावजूद महिलाओं को नंगा किया गया, सड़क पे उसका परेड कराया गया और उसको बलात्कार करके मार दिया। अभी तक कोई न्याय नहीं, कोई भी कुछ भी नहीं, केवल एक झूठा वादा है, केवल एक झूठा दिलासा है। और Pratapgarh के अंदर महिलाओं की बात करो तो शिक्षा के क्षेत्र में सबसे कमजोर है। Pratapgarh को महिला कॉलेज के आज दिन तक बिल्डिंग नहीं, आज दिन तक वहाँ पढ़ाने के लिए लेक्चरर नहीं, तो कौन सी महिलाओं की बात कर रही हैं?
देखिए, महिलाओं का जो मुद्दा है वो कहीं ना कहीं सिर्फ खुशबू राजस्थान ही नहीं पूरे भारत में गरमाया हुआ है। और ऐसे में जब बात होती है राजस्थान की तो एक चीज है कि महिलाओं को लेके अभी तक हम जहां भी गए, जिस भी विधानसभा में गए, वहां पर जो सबसे बड़ी चीज है वो हमें ये देखने को मिली कि महिला सुरक्षा सबसे अहम मुद्दा है। महिला सुरक्षा में Pratapgarh कहां पर स्टैंड करता है?
देखिए, महिला सुरक्षा को लेकर पुरुष अक्सर बोलने को यहाँ पर कोई तैयार नहीं है, तो इससे ये पता चल रहा है कि महिलाओं की स्थिति जो है वो कहाँ है, और खास तौर पर जब हम आदिवासी अंचल की बात करते हैं। आपके साथ तमाम जनप्रतिनिधि खुशबू मौजूद है, उनसे जानिए महिला शिक्षा, महिला स्वास्थ्य और महिला सुरक्षा।
साहब, आपने तो बड़ी बड़ी बातें कर दी, ये तो सारी खोखली लग रही है जब लोग बोल रहे हैं तो।
खोखली इसलिए लग रही है कि आपसे कहा कि आप एक माध्यम हैं हमारी बातों को जनता तक पहुंचाने का। हमने आपसे कहा आप फील्ड में उतरिए, देखिए काम क्या हुआ है। हम यहाँ बैठे बैठे आप एक माध्यम नहीं है क्या जनता तक हमारी बात पहुंचाने का?
तो ये फील्ड नहीं है, ये फील्ड नहीं है यहाँ। नहीं तो हम तो माध्यम है तभी तो सवाल कर रहे हैं।
तो हम आपसे ही कहेंगे ना कि आप हमारी बातों को, हमारे विकास को अगर आपको दिखता है, आप भी जाइए क्षेत्र में, अगर विकास दिखता है तो आपको बताना पड़ेगा कि ये विकास हुआ है।
ये तो खैर आप दावा कर रहे हैं, सच्चाई कितनी है, वाकई में हुआ ये काम?
शांत कराइए।
नहीं, आप अपनी बात रखिए, लोगों को तो हम चुप नहीं करा सकते, वो काम देख रहे हैं।
देखिए एक मिनट, ये बीजेपी और कांग्रेस, बीजेपी का सबसे बड़ा इनका संविधान में यह कहते हैं कि परिवारवाद खत्म होना चाहिए। अभी एक ही परिवार के दोनों उम्मीदवार हैं, बीजेपी और कांग्रेस के। रामलाल और हेमंत मीणा दोनों एक ही परिवार के हैं और दोनों ही परिवारवाद को बढ़ावा दे रहे हैं। दूसरी बात, एक और इन लोगों से सवाल है हमारा और इनसे भी सवाल है कि 35 साल इन्होंने स्कूल खोला और 5 साल इन्होंने संचालन किया। ये लोग एक बता दें, एक आईएएस pratapgarh जिले का बता दें, एक आईपीएस बता दें। मैं खुद MA MPhil and political science हूँ, MSW हूँ, LLB हूँ। ये सारी एजुकेशन बाहर करी, यहाँ पर इनके पास में एजुकेशन सिस्टम बिल्कुल लचीला और ये हालत है इनकी, बिल्कुल जीरो है शिक्षा के मसले में। स्वास्थ्य के मसले में बात करें तो इन्होंने सिर्फ अस्पताल खोले हैं, गोली नहीं है। विद्यालय खोले हैं तो विद्यालय खोले हैं, वहाँ से बेरोजगारी बढ़ी है। विद्यालय खोलने के अलावा हमारी मांग है आप शिक्षा व्यवस्था को मजबूत करिए।
विद्यालय से बेरोजगारी कैसे बढ़ सकती है?
बिल्कुल मैं बताना चाहूंगा कि विद्यालय खोले आपने, लेकिन टीचर नहीं होगा तो वो बच्चा क्या करेगा? उसकी नींव, बेस फाउंडेशन मजबूत नहीं हुआ ना, पहले से प्राइमरी का फाउंडेशन मजबूत नहीं होगा, आप बिल्डिंग खड़ी करोगे कहाँ से होगा, कंपटीशन कैसे पास करेगा? और ये एरिया ऐसा है जहां पर इन लोगों ने बारी बारी से लूटने का काम किया है।
और बारी बारी से लूटने का काम किया है बीजेपी ने और कांग्रेस ने। बताइए, क्या परिवारवाद का मुद्दा जो है ये भी उठने लगा है? परिवारवाद वाली है बात यहाँ पर।
जी, परिवारवाद का जो सिलसिला था वो 2018 में खत्म हो गया है। और जो कांग्रेस है, उस कांग्रेस के जो एमएलए बने उनसे पूछो कि उनकी पत्नी सरपंच है, उनकी पत्नी दूसरी वाली पत्नी जिला प्रमुख है। और रही बात जो लोग कह रहे हैं कि धरातल पर विकास हुआ, अभी जो कह रहे थे उनसे पूछो 98.50 लाख का फर्नीचर घोटाला किसने किया था? इनकी स्वयं की कार्तिक के फर्नीचर है। इनसे पूछो कलेक्टर के फर्जी साइन करके 98.50 लाख का फर्नीचर घोटाला किया था। और यही वो लोग हैं यही वो लोग हैं जिन्होंने गरीब, दलित और कुपोषित बच्चों का पोषाहार खाने का काम किया था। ये सबसे बड़ा पोषाहार घोटाला इन लोगों ने किया। और ये वही लोग हैं, वे वही लोग हैं जिन्होंने Pratapgarh में WBM के नाम पे 154 फर्जी WBM सड़कों की गलत वो करी। और ये वही लोग हैं जो विकास की बड़ी बड़ी बातें करते हैं। इन्होंने 35 साल इन्होंने जो 35 साल में नहीं हुआ वो इन्होंने 5 साल में करके दिखाया। इनसे पूछो, उनसे पूछो, सुने पहले 5 साल में इन्होंने 35 साल की बात करते हैं, लेकिन इन्होंने 5 साल में हुरजी बाव को फेमस कर दिया। इन्होंने 5 साल में रामलाल मीणे की 80 से 90 लाख पूरी 5 साल की सैलरी होगी, तनख्वाह होगी। वो व्यक्ति 3-3 4-4 करोड़ की 2-2 3-3 क्रेशरें बना चुका है। वो व्यक्ति उसके खुद का मकान के पास में 12 करोड़ का बंगला बना दिया और उसके देवपुरा में कम से कम 1.5 करोड़ 2 करोड़ का माँ बाप का बंगला बना लिया। इतनी अथाह संपत्ति कहाँ से आई? जो व्यक्ति एक समय दूध बेचने के लिए साइकिल पे आता था उसके पास अथाह काला धन कहाँ से आया? ये केवल और केवल Pratapgarh की जनता का लूट का पैसा है और Pratapgarh की जनता के विकास का जो पैसा था।
मैं आपके पास आऊंगी हिमाद्री, लेकिन देखो इतने सारे आरोप लग गए हैं तो आरोपों का जवाब लेना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। तो आपके पास आऊं उससे पहले देखिए बहुत सारे आरोप लगे, भ्रष्टाचार के आरोप लगे, लूट के आरोप लग गए, तो ये घोटालों के आरोप लग गए। मैं चाहूंगी जवाब दे।
मेरा भ्रष्टाचार के मुद्दे पर पिछले एक साल में कितने भ्रष्टाचारी बीजेपी ने अपनी पार्टी में शामिल किए हैं, ये किसी से छिपा नहीं है। कितने भ्रष्टाचारी बीजेपी में शामिल हुए हैं और बीजेपी की वॉशिंग मशीन में सारे भ्रष्टाचारी धुल के और पाक साफ होके और बीजेपी की कुर्सियों पे बैठे हैं। भ्रष्टाचार पर बोलने का बीजेपी नैतिक अधिकार खो चुकी है। भ्रष्टाचार पर बोलने का इनका कोई मुद्दा नहीं है, क्योंकि जो भ्रष्टाचारी है उन्होंने उनको बुला बुला कर अपनी पार्टी में शामिल किया है और अपनी वॉशिंग मशीन में धो धो के और वापस उसको पेश कर रहे हैं।
चलिए वॉश,
मेरी और मेरी बात भी है। इसके अलावा रामलाल जी मीणा ने जो विकास किया है, रामलाल जी मीणा कोई फटीचर नहीं है, वो व्यापारी हैं और हर युवा को, गरीब आदिवासी को लोन लेकर अपना व्यवसाय चलाने का अधिकार है। रामलाल मीणा ने लोन लेकर अगर क्रेशर चलाया है और पैसा कमा के और अपना और अपने परिवार का नाम ऊंचा किया है, अपने परिवार के लिए घर बना लिया है, तो उसने कोई चोरी नहीं की है। उसके ऊपर लोन का अभी भी 1.5 करोड़ रुपया बकाया है। तो लोन लेके कोई आदमी व्यापार नहीं कर सकता क्या?
अच्छा, सुनिए सुनिए, आप लोगों का ही सवाल है, आप लोगों का ही सवाल है। आप लोग कह रहे हैं वॉशिंग मशीन वाला बीजेपी पर आरोप लग रहा है। सुनिए सुनिए, सुन लीजिए, वॉशिंग मशीन का जो आप बात कर रहे हैं, वॉशिंग मशीन की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर लोगों का कहना है कि कांग्रेस में भी वो वॉशिंग मशीन चली गई है, आप भी धुल के साफ हो गए हैं, आप बीजेपी से आप चले गए।
मैं विचारों के मतभेद की वजह से मैं कांग्रेस बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में गया था और जहां अच्छा काम हुआ है वहां मैं गया और मैंने अच्छे काम की तारीफ की है। और इस Pratapgarh में पिछले 5 सालों में जो काम हुए हैं वो पिछले 35 सालों में नहीं हो पाए, इसमें कोई दो राय नहीं है। और रही बात कांग्रेस सरकार की, तो जिस सरकार ने जो जन कल्याणकारी योजनाएं चालू की है, आज इस आदिवासी ग्रामीण अंचल का कोई आदमी उदयपुर जाता था और उसके ऑपरेशन के लिए 4 लाख 5 लाख रुपए की जरूरत होती थी, आज उसको बिना 1 रुपया लगाए सिर्फ चिरंजीवी योजना में 10 लाख तक का इलाज।
चलिए, ये तो आप कह रहे हैं लोगों को कितना फायदा हो रहा है, पूछिए लोगों से।
बिल्कुल, तो देखिए सबसे पहले चिल्लाने से कुछ नहीं होगा, चिल्लाना किसी समस्या का समाधान नहीं है जिस तरह से आप चिल्ला रहे हैं। बाबूजी, आप बेहद उत्साहित नजर आ रहे हैं, क्या कुछ आपके मुद्दे हैं, क्या कुछ आपकी समस्या है?
मैं बेरुपया दिख रहा हूं आपको?
उत्साहित नजर आ रहे हैं,
अच्छा अच्छा अच्छा, मुद्दे तो ऐसा है कि ओरिजिनल रामलाल इधर बीजेपी में आ गया आज, तो ये डुप्लीकेट रामलाल अब समाप्त होने वाला है। बाद में जो भी कार्रवाई होगी वो तो भारत सरकार से होगी। इससे पूछा है कि 60 लाख कमाए तो 60 करोड़ का घोटाला कैसे हो गया? इसने लड़कियों के खाद्यान्न में पैसे खाए, इसने आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से पैसे खाए, मेट से पैसे खाए, सचिवों से पैसे खाए, एलडीसी से पैसे खाए।
मतलब मुद्दा है किसी को नहीं छोड़ा।
अरे ये तो खाने को ही आया था, पर ये तो रंग बदल के आया था, ये तो रंग बदल के आया, भेष बदल के आया। ये ओरिजिनल कांग्रेस का नहीं है, ये ओरिजिनल कांग्रेस का नहीं है।
देखिए तो यहाँ पर जो है भ्रष्टाचार तो मुद्दा है ही है, साथ में असली नकली का मुद्दा भी बेहद बड़ा है। ये असली और नकली का क्या मुद्दा है?
मैडम, मैं जो पढ़ाई के बारे में विद्यार्थी स्कूल गए थे उनकी परीक्षा के बारे में बोलूँगा। मैं बोलता हूँ आपको कि मंगलसूत्र तक उतार दिए गए केंद्र राजस्थान सरकार ने। और जो स्कूल के लिए स्कूल की बस जो बच्चे पढ़ने जाते थे वहाँ पे जो अपने कॉलेज में परीक्षा देने के लिए बसें फ्री करवा दी और इधर से अंदर जाके और पेपर लीक करवा दिए। और उन बच्चियों के ऊपर कितनी बीती होगी ये बच्चियों ही जाने, पढ़ने वाले ही जाने।
और देखिए सबसे पहले पीछे जो भीड़ है उसका शोर ज्यादा है, उनकी समस्या भी सुन लेते हैं
असली और नकली के
जी, उनकी क्या समस्या है वो भी जान लेते हैं। क्या कुछ समस्या है? बहुत ज्यादा शोर पीछे से जो है सुनाई दे रहा है।
भ्रष्टाचार बहुत वो चरम पे Pratapgarh के अंदर, और रामलाल ने बहुत लूटा है। भ्रष्टाचार में रामलाल सबसे आगे है Pratapgarh के अंदर।
आप क्या कहेंगे, असली नकली वाला मुद्दा क्या है?
मैं सिद्धपुरा गांव में रहता हूँ, रामलाल से केवल 8 किलोमीटर दूर हूँ मैं। मेरे गांव में इतने इतने खड्डे हैं, डेढ़ डेढ़ हाथ खड्डे, कोई विकास नहीं हुआ है। केवल उसने भ्रष्टाचार किया है, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को लूटा है और छोटे छोटे कर्मचारी होते हैं उनको सबको लूटा है, सबको उसकी सभा होती थी, सबको बुलाया।
अच्छा ठीक है, आगे पूछते हैं, विकास के मुद्दे पे कहां पर स्टैंड करता है Pratapgarh जिला बनने के बाद से अब तक?
2008 में Pratapgarh जिला बना, उस समय हमारे विधायक माननीय नल्ला जी मीणा साहब थे, जो मंत्री जी थे, उन्होंने इतना विकास किया, मतलब आदिवासी अंचल में हर मीणा समाज के लिए, दूसरों कास्ट के लिए भी इन्होंने छात्रावास से लेके हर सुविधा, टीचर टीचर सब उपलब्ध कराए। फिर 2018 में माननीय एमएलए साहब आए रामलाल जी मीणा, उन्होंने ऐसा किया है, भ्रष्टाचार के अलावा कुछ किया ही नहीं है, क्योंकि उन्होंने उनका विकास किया है। मतलब
स्कूल कॉलेज की व्यवस्था कैसी है?
12 करोड़ का बंगला बनाया इन्होंने मड़ावला में। इन्होंने इनका खुद का विकास किया है, Pratapgarh का विकास नहीं किया है, निजी विकास किया है। 80 बीघा जमीन।
तो देखिए, सबसे बड़ी बात निजी विकास की बात यहाँ पर हो रही है। Pratapgarh का जो विकास है वो विकास गौण नजर आ रहा है। तो ऐसे में देखना ये होगा कि देखिए ये पॉइंट ऑफ व्यू इस तरफ से हमने जाना। वक्त हो चला है bahas beech bazaar में एक छोटे से ब्रेक का, और ब्रेक के बाद जानेंगे कि इस तरफ के क्या कुछ मुद्दे हैं। भ्रष्टाचार एक बड़ा मुद्दा है, शिक्षा एक यहाँ का बड़ा मुद्दा है। और चलिए फिलहाल वक्त एक ब्रेक का, जल्द लौटेंगे।